Hello and welcome back guys. Guys Java 8 tutorial के सीरीज में आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस अगर आप लोगों ने Java 8 tutorial का मेरा सीरीज आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाइए और उसके रिगार्डिंग ये मेरा प्लेलिस्ट है Java 8 से रिलेटेड, जिसमें हमने ऑलरेडी पाँच वीडियोस यहाँ पे बनाए हुए हैं। इन वीडियोस को आप देखिए और इसमें बेसिकली मैंने स्टार्टिंग की चीज़ें डिस्कस की हुई हैं Java 8 में, जैसे Lambda Expression, Functional Interface के बारे में। बाकी आगे और इसमें बहुत सारे जो टॉपिक हैं जैसे स्ट्रीम एपीआई या बेस 64, ऑप्शनल क्लासेस और हमारे कलेक्शंस क्लास, जो भी what ever the Java 8 के अंदर जो भी नए नए फीचर्स हैं उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। सो गाइज बहुत दिनों तक अभी जो मैंने वीडियोस यहाँ पे इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में नहीं डाला था, तो इसे मैं अभी कंटिन्यू करूँगा। इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट को आप थोड़ा सा कंटिन्यू करिए और देखिए। तो जिसमें Java 8 के अंदर वैसे तो बहुत सारे फीचर हैं जो, बट मेन फीचर जो इसका Java 8 में है वो Lambda Expression और हमारा स्ट्रीम एपीआई आता है, जिसमें हम लोगों ने स्टार्टिंग में Lambda Expression के बारे में आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझाया था। मैं आपसे एक बार फिर से कहूँगा प्लेलिस्ट ये हमारा है, इसका यूआरएल यहाँ पे है देखिए, और स्टार्टिंग के वीडियोस आप ज़रूर जाके देखिए। और अगर आप स्टार्टिंग से वीडियो देखेंगे तो बहुत अच्छे से आप कनेक्ट कर पाएंगे बाकी इन सारे वीडियोस को। तो स्टार्टिंग में आ, हम लोगों ने Lambda Expression और Functional Interface से स्टार्टिंग की थी, और इस पर्टिकुलर सेशन में हम लैम्डा के ही और Functional Interface के ही चीज़ों को और डिस्कस करेंगे। साथ में आगे आने वाले वीडियोस में हम स्ट्रीम एपीआई के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, अगर आप लोगों को थोड़ा सा एक बार मैं रिकॉल कराऊं तो यहाँ पे मैं रिकॉल करना चाहूँगा कि जो Lambda Expression और Functional Interface के बारे में मैंने एक बार बताया था, तो उसी के बारे में एक बार थोड़ा सा मैं एक ओवरव्यू दूंगा। अगर आप अगर आप इस पर्टिकुलर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप इसे रिकॉल कर पाएंगे। तो Functional Interface के बारे में मैंने थोड़ा सा ये बताया था कि Functional Interface एक ऐसा interface होता है जिसके अंदर केवल एक एक और एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड होता है, और अगर हमें उस पर्टिकुलर interface के ऊपर at the rate functional interface का एनोटेशन लगाना है तो हम लगा सकते हैं, ऑप्शनल है। और Functional Interface स्पेशली हमारी लैम्डा प्रोग्रामिंग, Lambda Expression को यूज़ करने के लिए बनाया गया है। और Lambda Expression को यूज़ कर, मतलब अगर हमें करना है, या ऐसे कर दीजिए, कह दीजिए कि अगर हमें Functional Interface को यूज़ करना है तो हमें Lambda Expression की तरफ मूव होना पड़ेगा। तो Functional Interface बहुत ही छोटा सा कंसेप्ट है, एक ऐसा interface जिसके अंदर केवल एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, that is the functional interface. ठीक है, तो ये Functional Interface की कहानी है।
बाकी Lambda Expression के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो Lambda Expression क्या होता है, तो Lambda Expression भी जो टॉपिक है ये देखिए प्रैक्टिस मांगता है वैसे तो। इस टॉपिक के बारे में बस आपसे यही कहूँगा कि Lambda Expression जो होता है वो एक एनोनिमस Function होता है। एक सिंगल वर्ड में आप इसे बोल सकते हैं एनोनिमस Function, मतलब एक Function without name and without return type. तो अगर आपको कहीं प्रोग्रामिंग में बिना ही, बिना किसी नेम के Function बनाना है और बिना रिटर्न टाइप के Function को बनाना है, वहां पे कोई एक्सेस मॉडिफायर वगैरह आपको यूज नहीं करना है, तो उस केस में आप लैम्डा को यूज करिए। तो इसको आप बेटर कनेक्ट कर पाएंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि स्टार्टिंग से ये सारी वीडियोस आप जरूर देखिए, राइट। फिलहाल मैं ये जो लास्ट वीडियो फिफ्थ वाला वीडियो बताया था उसी के आगे मैं यहाँ पे कंटिन्यू करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो और लैम्डा का ही एक दूसरा यूज दिखाता हूँ। देखिए लास्ट टाइम पे हम लोगों ने यहाँ पे लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि अगर हमारे पास कोई कलेक्शन हो, लाइक एरे लिस्ट हो, और एरे लिस्ट से हमें डेटा को ट्रेवर्स करना हो तो वहाँ पे लैम्डा का क्या रोल है। तो इसी को देखिए मैं थोड़ा सा बेटर तरीके से और समझाता हूँ और आगे इसको और, अ, डिटेल वे में इसको समझते, समझाता हूँ आपको, राइट। अच्छा, एक चीज़ और आपको यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा, जब भी आप इक्लिप्स के अंदर कोई प्रोग्राम करें या किसी भी आईडी के अंदर कोई प्रोग्राम बनाएं तो आप वहाँ पे ज़रूर ये देखिए कि भाई, अ, वहाँ पे ये रेड कलर का एरर आ रहा है या येलो कलर का एरर आ रहा है। देखिए अगर ये येलो कलर का एरर आ रहा है तो इस पर्टिकुलर एरर का जो मतलब होता है ये वार्निंग होती है, राइट। ये वार्निंग भी हमें नहीं आना चाहिए। तो ये वार्निंग क्या कह रहा है, ये वार्निंग देखिए यहाँ पे कह रहा है कि आप यहाँ पे इसका जेनरिक टाइप स्पेसिफाई नहीं किए हो, ठीक है। तो या तो आप इसके ऊपर, अ, एनोटेशन लगा दीजिए सप्रेस वार्निंग का, है ना, तो वो हट जाएगा, और या इसका जेनरिक टाइप स्पेसिफाई कर दीजिए। तो मैं इसे ओके करके इसका टाइप जेनरिक टाइप स्पेसिफाई कर देता हूँ कि भाई इसके अंदर भाई इसमें इंटीजर टाइप का डेटा था तो इंटीजर इसका जेनरिक टाइप यहाँ पे बन के आ गया। देखिए तो ये जो येलो कलर की वार्निंग आ रही थी लास्ट प्रोग्राम में वो हमारा हट गया, राइट। इसको हम जेनरिक बोलते हैं। बाकी किसी वीडियो में आपको मैं जेनरिक के बारे में बताऊंगा कि जेनरिक कैसे बनाते हैं और क्या उसका यूज होता है। वैसे अभी यहाँ पे जेनरिक का यही इतना मतलब है कि आपने एरे लिस्ट को जेनरिक कर दिया, मतलब इंटीजर टाइप का कर दिया। It means आप एरे लिस्ट के अंदर केवल और केवल इंटीजर टाइप का ही वैल्यू ऐड कर सकते हैं, राइट। अब देखिए एक छोटा सा चीज ऐड करने से आपकी जितने भी येलो कलर की वार्निंग आ रहे थे सारे वार्निंग हट गए। दूसरा ऑप्शन यह है कि अगर मैं इसे कंट्रोल जेड कर देता हूं तो ये देखिए ऐड सप्रेस वार्निंग का एक एनोटेशन होता है, ये ऐड कर देंगे तो ये सप्रेस वार्निंग हट जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि आप इसके अंदर कोई भी रॉ टाइप ऐड कर सकते हैं। बट आप देखिए इंडिविजुअली फिर इसको सब, सब पे आपको लगाना पड़ेगा। तो ये बेटर अप्रोच है कि आप एक काम करिए, आप इस पे सप्रेस वार्निंग ना लगा के आप क्या कर लीजिए, इसका जेनरिक टाइप जो है वो स्पेसिफाई कर दीजिए, राइट। तो इससे क्या हो जाएगा कि हमारा ये जेनरिक टाइप यहाँ पे इसका बन जाएगा, ठीक है।
तो अभी और दूसरा चीज़ ये है कि जो हमने यहाँ पे एरे लिस्ट बनाई है, इसको हमने एरे लिस्ट में ही रखा है। तो ये हमारा एक tight coupling programming, tight coupled programming कहलाता है। तो इसको लूजली कपल्ड बनाने के लिए हमें कुछ इस तरह से कर देना चाहिए। ऑब्जेक्ट आप एरे लिस्ट का बनाइए और होल्ड इसको लिस्ट के अंदर कर लीजिए, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, इससे थोड़ा मतलब हमारा लेफ्ट, अगर हमारा राइट साइड में कोई चेंजेस होते हैं, लेट से यहाँ पे लिंक लिस्ट या array list, link list, stack, vector, कोई भी क्लास आता है, उसको आप राइट साइड में चेंज करोगे, लेफ्ट साइड में आपको कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। डायनेमिकली आप इनके राइट साइड वाले टाइप को चेंज कर सकते हो जो इक्वल के राइट साइड में है। इधर आपने क्या कर दिया, एरे लिस्ट का ऑब्जेक्ट बना के इसके अंदर देखिए तीन चार आइटम ऐड कर दिए, राइट। तो इस तरह से आप आइटम ऐड कर सकते हो, डुप्लीकेट आइटम भी ऐड कर सकते हो, कैसा भी कर सकते हो। देखिए जो Lambda Expression है ना और Functional Interface है और स्ट्रीम एपीआई है, ये तीनों टॉपिक सबसे ज़्यादा जो इसका यूज है वो आपके कलेक्शन डेटा स्ट्रक्चर के अंदर ही है। तो इसको उसी इसीलिए मैं यहाँ पे अभी फिर से आया हूँ और इसी को अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूँगा, समझाऊंगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक एरे लिस्ट बना दिया। अब इस एरे लिस्ट को ट्रेडिशनल तरीके से कैसे ट्रेवर्स करना है ये बहुत अच्छे से जानते हैं। देखिए अगर आपको Lambda Expression के बारे में आप पढ़ना है या फंक्शनल स्ट्रीम एपीआई या Functional Interface पढ़ना है या आप इस पर्टिकुलर वीडियो तक आ रहे हो, तो ये मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि जी आपने पहले से ही हमारे बेसिक वीडियोस देख रखे हैं, आपको पहले से जावा का नॉलेज है और आपको पता है कि ठीक है कि एरे लिस्ट कैसे बनाते हैं, उसके अंदर डेटा कैसे ऐड करते हैं या उसमें ट्रेवर्सल कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने एक एरे लिस्ट बना के एक फॉर ईच या फॉर लूप के थ्रू आपने यहाँ पे क्या कर रखा है, डेटा का ट्रेवर्सल कर रखा है। या एक और ट्रेडिशनल तरीका अगर मैं बताऊं आपको, तो हमारे पास एक तरीका है कि भाई हम यहाँ पे इटरेटर यूज कर सकते हैं, राइट। तो इटरेटर यूज करने का लंबा प्रोसेस होता है पूरा। देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, एरे लिस्ट जो है हमारा, इस पर्टिकुलर एरे लिस्ट के ऊपर आप इटरेटर मेथड कॉल करिए, राइट। अच्छा ये I don't know कि ये दिखा क्यों नहीं रहा है, ठीक है, इंटेलिजेंस यहाँ पे काम नहीं कर रहा था, बट ठीक है मैंने मैनुअली लिख दिया। और यहाँ पे कंट्रोल वन प्रेस करना है, राइट। जैसे मैं कंट्रोल वन प्रेस करूँगा तो ये असाइन करने के लिए कह रहा है, तो मैं इसको यहाँ पे असाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो इस एरे लिस्ट के ऊपर आपने इटरेटर चला दिया। अब इटरेटर क्या करता है भाई, फॉरवर्ड डायरेक्शन में एलिमेंट को ट्रवर्स करता है। तो आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, वाइल लिख के यहाँ पे कंट्रोल स्पेस करिए, तो इटरेटर के थ्रू अपने आप ये वाइल लूप चल के आ जाएगा। और ये देखिए आप, ये इतना लाइन कोड लिखना पड़ेगा, फिर आप जो है यहाँ पे सारे एलिमेंट को यहाँ पे ट्रेवर्स करा पाएंगे, राइट। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से चल जाएगा। तो ये सब जो प्रोसेस है ये मुझे एक्चुअली में बताना नहीं है, यहाँ पे कोई Java 8 कोई लैम्डा नहीं है, बट ये मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप ट्रेडिशनल तरीके से करेंगे तो ये देखिए इतना लंबा प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ रहा है, राइट।
तो इस प्रोसेस को अगर आप नहीं फॉलो करना चाहते हैं, राइट, और आपके पास कोई कलेक्शन है, कोई भी कलेक्शन है, लिस्ट है, सेट है, क्यू है, मैप है, राइट, अलग-अलग टाइप के कलेक्शंस आपके पास हो सकते हैं, और उस पर्टिकुलर कलेक्शन में आप, उस कलेक्शन से आपको क्या करना है, एक एक करके आइटम को निकालना है। तो देखिए इसी Java 8 के अंदर ही एक मेथड दिया गया जिसका नाम है ForEach करके मेथड है यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे ForEach मेथड दिख नहीं रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने मेरा जावा का वर्जन एक्चुअली Java 8 है, राइट, तो Java 8 है, ओके। मैं यहाँ पे अपने जावा का जो वर्जन है ये चेंज कर देता हूँ, राइट। अपने आप ये चीज़ें ऑटो कंप्लीट नहीं हो रहा है। वैसे Java 8 का वर्जन, नहीं, वर्जन तो सही है, वर्जन वैसे मैं चेंज कर सकता हूँ यहाँ से, ऐड लाइब्रेरी से जाके यहाँ पे आप JRE सिस्टम लाइब्रेरी में जाके यहाँ से आप इंस्टॉल्ड JRE उठा सकते हैं, जो भी आपके पास JRE इंस्टॉल्ड है। बट मेरा कंपाइलर कौन सा है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ पे देखना होगा कि प्रोग्राम हमारा किस वर्जन में कंपाइल्ड हो रहा है। तो ये भी बेसिकली Java 8 में ही कंपाइल हो रहा है, ओके। बट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि आ, मेरा इंटेलिजेंस यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। ओके गाइज, सो गाइज ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आ, मेरा जो ऑटो कंप्लीट वाला ऑप्शन है वो दिख नहीं रहा था, राइट। तो अभी देखिए यहाँ पे मैं मैं सोच रहा था कि मेरा जावा का वर्जन चेंज करना होगा, बट यहाँ पे देखिए जैसे मैंने डॉट लगाया तो अभी यहाँ पे देखिए ये सारे सजेशंस यहाँ पे दिखाने लगे। तो ये सजेशन मेरा नहीं दिखा रहा था, तो मे बी कई बारी आपको भी ऐसा इशू हो सकता है कि आप अपने आईडी पे क्लिक कर रहे हैं, आपको सजेशन शो नहीं हो रहा है, राइट। जैसे आप ऐसे क्लिक करते हो आपको यहाँ सजेशन नहीं शो हो रहे थे, मेरे नहीं शो हो रहे थे। तो मैंने यहाँ पे क्या ऑप्शन किया है मैं आपको यहाँ बताता हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने स्टैक ओवरफ्लो पे सर्च करा कि Eclipse IntelliSense is not working. तो यहाँ पे ऑप्शन बता रहा है कि विंडो के प्रेफरेंसेस में आपको जाना होता है, राइट, विंडो के प्रेफरेंसेस में जाना होता है और प्रेफरेंसेस के अंदर आपको यहाँ जावा एडिटर के अंदर ये ऑप्शन चूज करना है। तो पहले आप क्या करिए, एक सेकंड, तो जावा एडिटर, तो मैं यही सेम चीज़ को यहाँ पे, सॉरी, ये सेम चीज़ को अदरवाइज मैं यहाँ पे देख देता हूँ। जावा के अंदर एडिटर में जाना है और एडिटर के अंदर देखिए यहाँ पे कोड असिस्टेंट करके का ऑप्शन आता है, असिस्ट करके का ऑप्शन आता है। यहाँ से एडवांस ऑप्शन में जाके ये आपको दिख रहा है Java proposals, Java non type proposals, इन सबको आपको क्या करना है, इन सबको आपको टिक करना है, सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं, मैंने ये मेरा सारा ऑप्शन सेलेक्टेड नहीं था, तो मैं ये सारे ऑप्शन को ऐसे सेलेक्ट करके एंड अप्लाई एंड क्लोज कर दिया। यहाँ पे देखिए कोई बता भी रहा है कि यहाँ पे कोई रीस्टार्ट रिक्वायर्ड नहीं है, आपको रीस्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, राइट। तो ऐसा करने से क्या होगा कि आपका जो ऑटो कंप्लीट वाला ऑप्शन है, आप कह सकते हो इंटेलिजेंस वाला ऑप्शन है, वो आपको दिखने लगेगा, राइट। तो अब यहाँ पे आप देखिए, मैं आपको जो बता रहा था उस चीज को मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर पाऊंगा और यहाँ से एक मिनट, यस रिकॉर्डिंग मेरा चल रहा है, मैं ये चीज़ इंश्योर हो रहा था। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, अपने इस पर्टिकुलर लिस्ट के ऊपर डॉट करके ये देखिए ForEach मैं यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये जो ForEach है ये भी Java 8 का ही एक मेथड है, राइट। तो ForEach method ये जो है ये क्या ले रहा है, देखिए ये किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, ये Consumer टाइप का पैरामीटर ले रहा है। तो ForEach is the method which is taking consumer type of parameter. तो क्वेश्चन है कि भाई ये Consumer क्या है, तो अगर हम ForEach के अंदर जाएंगे तो ForEach के अंदर जाएंगे तो देखेंगे कि Consumer ये एक, यहाँ पे ForEach method के अंदर Consumer एक आर्गुमेंट है। अच्छा, ये ForEach कहाँ से आता है ये भी एक क्वेश्चन आ जाएगा, राइट। ये ForEach किसका मेथड है, क्या ये लिस्ट के अंदर कोई मेथड है? तो एक्चुअली में ये लिस्ट का मेथड नहीं है, ये मेथड इटरेबल का है, इटरेबल interface का है, राइट। और आपको अगर पता हो तो इटरेबल interface ये वो interface है जहां पे आपका आइटरेटर भी अवेलेबल है, राइट, आइटरेटर मेथड भी अवेलेबल है और साथ ही साथ ये ForEach method भी जो कि Java 8 में आया है ये भी अवेलेबल है। तो और इटरेबल का कलेक्शन से क्या रिलेशन है, तो अगर आप कलेक्शन यानी कि आप लिस्ट को देखेंगे तो लिस्ट कलेक्शन को इनहेरिट करती है और कलेक्शन कहीं ना कहीं इटरेबल को इनहेरिट करती है। तो जो पूरा कलेक्शन फ्रेमवर्क है उसका जो root class sorry root interface है दैट इज कलेक्शन, वो इटरेबल से इनहेरिट होके बनाई गई है, राइट। और ये जो हमारा ForEach है, ForEach ये एक Default मेथड है जो कि Java 8 में बनाया गया है, राइट। तो अगर आपने अभी Functional Interface की कंसेप्ट को स्टार्टिंग में पढ़ा था तो वहां पे बताया गया था कि Functional Interface वो interface होता है जिसके अंदर एक और एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं, right. Only one abstract method होता है, बट एक Functional Interface के अंदर more than one default and static method हो सकता है, राइट। तो क्वेश्चन आ जाता है कि ये जो Default मेथड होते हैं इनका क्या रोल होता है, Default मेथड क्या करते हैं। तो ये जो Default मेथड होते हैं इनके अंदर Default इंप्लीमेंटेशंस हमारा कोई interface है वो हमें पहले से प्रोवाइड करके दे देता है। तो अगर आप यहाँ पे देखिए ForEach जो मेथड है ये Default मेथड है जिसमें कुछ Default इंप्लीमेंटेशन ऑलरेडी प्रोवाइड करके हमें दी गई है। हम्म, तो अगर आप कोई एक interface बना रहे हो उसको फंक्शनल बनाना चाहते हो तो उसके अंदर एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड बना देते हो, राइट। बट Java 8 में ये नया फीचर आ गया है कि भाई उसके अंदर एक से ज़्यादा Default या static मेथड बनाए जा सकते हैं। तो अगर हमारे किसी interface के अंदर एक से ज़्यादा स्टैटिक या Default मेथड बनाए जा सकते हैं तो क्वेश्चन है कि उन Default मेथड या static मेथड के यूज़ क्या हो सकते हैं। तो उनके यूज़ ये हो सकते हैं कि भाई उनके अंदर हम कुछ Default इंप्लीमेंटेशन पहले से प्रोवाइड करके दे दें, राइट। तो जैसे ForEach के अंदर यहाँ पे दिया गया है, राइट। इसके अंदर ऑलरेडी देखिए ये डेफिनेशन दी गई है, बॉडी दी गई है, और क्या बॉडी दी गई है कि कैसे किसी एक एलिमेंट को, किसी भी कलेक्शंस के एलिमेंट को हम ट्रेवर्स कैसे कराएं, राइट। तो ये हमारा थोड़ा सा एक पॉइंट ऑफ व्यू था जो मैंने आपको समझा दिया। फिलहाल जो ForEach मेथड है, इस मेथड के अंदर अगर आप जाओगे, इसके अंदर ऑलरेडी Default इंप्लीमेंटेशन कुछ दी गई है, है ना, कि कैसे एलिमेंट को ट्रेवर्स करना है, निकालना है। यहाँ पे ऑलरेडी ForEach लूप चल रहा है जो एलिमेंट को ट्रेवर्स कर रहा है, बट ये किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, ये Consumer टाइप का ले रहा है। तो अगर हम Consumer के बारे में जाके देखेंगे तो ये एक Functional Interface है, ठीक है। तो देखिए जब आप Functional इंटर, interface और Lambda Expression पढ़ते हो तो वहां पे एक चीजें आपके दिमाग में होनी चाहिए, वो क्या है, वो ये है कि हमारे पास जो Lambda Expression है, Functional Interface है, उसके साथ ही साथ में स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बता रखा था कुछ प्री डिफाइंड कुछ प्री डिफाइंड Functional Interface जो कि Java ने हमें खुद बना के दे रखे हैं, उनमें से Consumer एक है, Supplier है, Predicate है, राइट। तो इस तरह से Function है, तो इस तरह से हमारे पास बहुत सारे Functional Interface हैं। यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे शायद हाईलाइट में जो हमारा ये थंबनेल है यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है कुछ pre defined functional interface like predicate, functions, consumer, supplier, right. इस तरह के हमारे पास बने बनाए Functional Interface हैं। तो इन बने बनाए Functional Interface को भी कैसे हमें यूज करना है इसके बारे में भी हमें पढ़ना चाहिए और इसे समझना चाहिए, राइट। तो देखिए इनका क्या यूज है, कहीं कहीं हमें Consumer मिलेगा, कहीं Supplier मिलेगा, कहीं Predicate मिलेगा, कहीं Function मिलेगा। तो ये सब एक बने बनाए Functional Interface हैं। इन Functional Interface के अंदर क्या हो सकता है भाई, एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड तो होगा ही होगा, कुछ Default इंप्लीमेंटेड मेथड हो सकते हैं, राइट। बाकी इन Functional Interface का कुछ ना कुछ यूज है। इनके अंदर जो मेथड्स पाए जाते हैं, जैसे इस Consumer मेथड के अंदर Consumer नाम का जो Functional Interface है, कितने अंदर इसके अंदर एक्सेप्ट नाम का एक मेथड है, जिसमें ये जेनरिक टाइप टी ले रहा है। It means आप कोई भी ऑब्जेक्ट इसके अंदर पास कर सकते हो, राइट। और इसका रिटर्न टाइप वाइड है, तो ये कुछ रिटर्न नहीं करता है हमें, बट ये ये क्या करता है, कहीं ना कहीं आ, कोई पैरामीटर जो है वो एक ऑब्जेक्ट रिसीव करता है, ठीक है। तो अगर आपने स्टार्टिंग में पढ़ा है हमारा जो सेशन है उसमें मैंने आपको बताया कि भाई हमारा जो लैम्डा है, लैम्डा क्या करता है, लैम्डा कहीं ना कहीं किसी Functional Interface को यूज करने के लिए बनाया जाता है। तो ठीक है, तो जैसे फॉर एग्जांपल अब जैसे ये ForEach मेथड है और इस ForEach मेथड में हमारे पास ये ForEach मेथड किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, देखिए किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, Consumer. Consumer क्या है? Consumer हमारा एक Functional Interface है, राइट। तो ये Consumer जैसे एक Functional Interface है और कोई भी मेथड interface टाइप का पैरामीटर ले रहा है हमसे, राइट। ये हमसे एक्सपेक्ट कर रहा है कि इस interface का ऑब्जेक्ट बना के हमें दीजिए, बट interface का तो ऑब्जेक्ट बनेगा नहीं, उसकी कोई इंप्लीमेंटिंग क्लास होगी जिसका ऑब्जेक्ट बनेगा और वो हमें यहाँ पे पास करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, Consumer एक interface है जो बना बनाया interface है, Functional Interface है, उसको इंप्लीमेंट कराना पड़ेगा और उसकी इंप्लीमेंटिंग ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमें पास करनी पड़ेगी। और जो लैम्डा है इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। लैम्डा में हमें उसकी इंप्लीमेंटिंग क्लास को बनाने की जरूरत नहीं है, राइट। ये स्टार्टिंग से ही मैं आपको बताते आ रहा हूँ, ठीक है। मैंने बहुत सारे इसके लिए प्रोग्राम्स बताए हैं जिसमें मैंने आपको बताया है कि लैम्डा वहीं पे हमें यूज करना है जहाँ पे कोई फंक्शनल टाइप का interface कोई मेथड के पैरामीटर में, मेथड के आर्गुमेंट में कहीं पे रिसीव कराया जा रहा हो, ठीक है। तो, तो ये ForEach, ये Consumer जो है ये बना बनाया Functional Interface है, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। तो ऐसा हो सकता है कि आप भी अपना कोई मेथड बनाओ और उस मेथड में interface टाइप का पैरामीटर ऐसे जा रहा हो, तो उसको कैसे यूज करोगे? तो चलिए मैं उसको एक सिनेरियो के थ्रू समझाता हूँ, फिर इस पे मैं आता हूँ। देखिए जैसे इसके लिए मैं एक नया प्रोग्राम बना लेता हूँ तो आपको थोड़ा क्लियर होगा। तो मैं एक नया क्लास बना लेता हूँ, लेट से टेस्ट सिक्स के नाम पे, और यहाँ पे मैं यहाँ देखिए यहाँ पे ये टेस्ट सिक्स के अंदर एक मेन मेथड भी मैंने ले लिया और ऊपर मैं यहाँ पे एक interface बना लेता हूँ, ठीक है। interface बना देता हूँ जिस interface का नाम मैं I one दे देता हूँ कि I one already होगा तो I one one दे देता हूँ, डबल वन लगा देता हूँ, ठीक है। ये हमारा एक interface है। अब ये एक नॉर्मल interface है, राइट। इस interface में आ, अब इसको हम क्या बोल सकते हैं, मार्कर interface बोल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई मेथड नहीं है, राइट। ये मार्किंग का काम केवल करेगा, ठीक है। तो मैंने इसके अंदर एक फंक्शनल, एक, एक, एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड बना दिया, दैट इज शो, ठीक है। बाकी यही जो interface है यही हमारा Functional Interface है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपको Functional Interface के ऊपर एट द रेट फंक्शनल लगाना जरूरी है, ठीक है। ये तो हमारे आ, कह सकते हो कोड की रीडेबिलिटी को बढ़ाने के लिए एट द रेट फंक्शनल कहीं लगा दिया जाता है, बट आप नहीं भी लगाओगे और उसके अंदर एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड है तो वो फंक्शनल ट्रीट होगा, ये बात याद रहे। अब अगर मान लीजिए कोई interface बना रहे हो और वहां पे आप एक से ज़्यादा एब्स्ट्रैक्ट मेथड बना रहे हो तो इसको फंक्शनल नहीं बोला जाएगा, ये बात का ध्यान रहे आपको, राइट। अच्छा, दूसरी चीज, लैम्डा का हमेशा याद वहीं करिए, लैम्डा यूज वहीं होगा जहां पे एक Functional Interface हो। Functional Interface नहीं होगा तो लैम्डा वहां यूज नहीं हो सकता, राइट। अच्छा, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास इस टेस्ट क्लास के अंदर यहाँ पे कोई मैं मेथड बनाता हूँ, लेट से कि मैं या कोई और क्लास ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं एक डेमो नाम की क्लास ले लेता हूँ और इस डेमो क्लास के अंदर एक मेथड बनाता हूँ, ठीक है, वाइड टेस्ट नाम से मैं एक मेथड बनाता हूँ और इस मेथड में मैं इस interface टाइप का पैरामीटर ले लेता हूँ, I one one type का, राइट। मैंने interface टाइप का पैरामीटर ले लिया तो, और system dot out dot print L N के अंदर मैं इस आई को प्रिंट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट ये है कि मुझे क्या करना है, डेमो क्लास का, डेमो क्लास का ये जो टेस्ट मेथड है इसको कॉल करना है। तो किसी क्लास का नॉन static मेथड तो तभी कॉल होता है जब उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनता है। तो मैं ये डेमो क्लास का ऑब्जेक्ट बना देता हूँ, राइट, बना दिया। एंड then आप उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर डॉट लगा के क्या कर सकते हैं, टेस्ट को कॉल कर सकते हैं। अब मुझे बताइए टेस्ट के अंदर मुझे क्या पास करना पड़ेगा, नल। नल पास करके भी हमसे कॉल कर सकते हैं, बट ये मेथड जो है ऑलरेडी एक interface टाइप का पैरामीटर ले रहा है, राइट। तो interface का नाम मैं आ, थोड़ा सा इसको सिंपल कर देते हैं, टेस्ट कर देते हैं। नहीं, टेस्ट तो ऑलरेडी मेथड का नाम है हमारे, और ये स्मॉल लेटर में भी नहीं होगा, तो माई I N T कर देते हैं, राइट। तो इस तरह से ये हमारा interface हो जाएगा। थोड़ा सिंपल कर दिया, राइट। तो नाम थोड़ा सा वो अच्छा नहीं लग रहा था। अब देखिए मेरा ये जो interface, ये जो मेथड है माई I N T type का, यानी कि interface टाइप का, हम बोले कि एक Functional interface मैं लगा देता हूँ फंक्शनल, ठीक है, तो आपको ताकि समझ में आए, ठीक है। ये Functional interface टाइप का एक पैरामीटर ले रहा है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा थोड़ा सोचिए आप, है ना, स्क्रीन को पॉज करके थोड़ा सोचिए और बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर मेरे पास कोई मेथड है और वो interface टाइप का पैरामीटर ले रहा है तो उसके केस में मुझे क्या करना पड़ेगा। अब इस पर्टिकुलर interface का ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास करना पड़ेगा, राइट। interface का ऑब्जेक्ट बनेगा नहीं, उसकी इंप्लीमेंटिंग क्लास हमें बनानी पड़ेगी। तो उसके कई सिनेरियो बनते हैं, एक अलग से क्लास बनाओ, interface को इंप्लीमेंट करो, या इसी टेस्ट सिक्स वाली क्लास में interface को इंप्लीमेंट करो, बट समहाउ हमें interface को इंप्लीमेंट कराना ही पड़ेगा। इंप्लीमेंट कर दिया माई इंट नाम का interface, ठीक है। अब कोई क्लास किसी interface को इंप्लीमेंट करेगी तो उसके मेथड को भी ओवरराइड करेगी, मेथड भी ओवरराइड हो गया। अब मैं अपनी क्लास का जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे इसके अंदर ऐसे करके पास कर सकता हूँ, न्यू टेस्ट सिक्स करके मैं अपना ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास कर सकता हूँ। देखिए बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर टेस्ट मेथड के अंदर ये ऑब्जेक्ट पास करूँगा तो ये ऑब्जेक्ट मेरा इस पर्टिकुलर मेथड में यहाँ पे जाके रिसीव हो जाएगा और वो ऑब्जेक्ट यहाँ प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसे रन कर लीजिए, तो यहाँ पे रन कर लेते हैं। देखिए रिसीव कर लिया और चला दिया, है ना। अगर हम यहाँ पे ये पर्टिकुलर क्लास में इसको इम्प्लीमेंट नहीं करते तो क्या सिनेरियो बनता है, तो सिनेरियो ये बनता है कि एक सेपरेट क्लास बनाइए, ठीक है। तो ये ये हमारा सेम क्लास में हमने इसको इम्प्लीमेंट करा दिया। और अगर हम ये भी नहीं करना चाहते तो क्या कर सकते हैं भाई, तो हमें क्या करना चाहिए, देखिए हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ पे इस पर्टिकुलर interface के लिए एक एनोनिमस नेस्टेड क्लास बना लेनी चाहिए। वो हम कैसे बनाएंगे, तो वो हम बनाएंगे ऐसे न्यू, और हमारे interface का नाम है माई इंट ना, तो हम ऐसे माई इंट लिखेंगे और कंट्रोल स्पेस करेंगे। जैसे एंटर मारेंगे तो ये देखिए इस पर्टिकुलर मेथड में उस पर्टिकुलर interface का एनोनिमस सेक्शन बन जाएगा, राइट। तो उस पर्टिकुलर interface के लिए एनोनिमस सेक्शन बन गया, मतलब एनोनिमस एनोनिमस नेस्टेड क्लास बन गया, राइट। तो यह वही सेम काम हुआ जो हमने अभी पहले किया था, राइट। तो ये दूसरा सिनेरियो हो गया, ये दूसरा तरीका हो गया। बट देखिए रियल टाइम पे अब अभी मतलब देखिए पुराने टाइम पे तो ये सही है, बट जब Java 8 में आप जाते हो और इस तरह से यूज करते हो तो फिर देखिए ये कोई सही प्रोग्रामिंग नहीं मानी जाती है, राइट। तो अगर आप किसी, अगर आप Java 8 ऑलरेडी सीख चुके हो और Java 8 पे आप काम कर चुके हो, फंक्शनल आपको आता है, Functional Interface आता है, लैम्डा प्रोग्रामिंग आती है, राइट। तो आप भाई आप क्या करो, कोशिश करो कि जहां पे जिस भी मेथड के अंदर कोई interface यानी कि Functional Interface टाइप का पैरामीटर जा रहा है तो आप कोशिश करिए कि उसका लैम्डा बनाइए और लैम्डा बना के उसे पास करिए। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि जब आपको ये क्लियर कर पाओगे, है ना, और इसे कनेक्ट कर पाओगे, then आपको ये ForEach में भी यूज करना आसानी समझ में आएगा कि कैसे कैसे यूज हो रहा है। तो इसके लिए लैम्डा कैसे बना सकते हैं, तो इसके लिए देखिए बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। आपको पहले ये देखना होता है कि जो interface टाइप का पैरामीटर उस पर्टिकुलर मेथड में जा रहा है, उस पर्टिकुलर interface के अंदर वो जो मेथड है, सिंगल एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, वो कैसा है, उसमें कोई पैरामीटर है या नहीं, उसमें कोई रिटर्न है या नहीं, यही आपको ध्यान रखना होता है। तो देखिए कोई पैरामीटर नहीं और कोई रिटर्न नहीं है, तो बस उसके लिए लैम्डा बनाना बहुत सिंपल है। ऐसे देखिए आपने ऐसे लगाया, ये लैम्डा का साइन है, ये एरो का साइन लगाया और ऐसे लिखा, राइट। तो यानी कि ये समझ लीजिए कि आपने मेथड बना दिया, ये समझ लीजिए कि आपने मेथड बना दिया, राइट। ये आपका मेथड है। ये जो शो मेथड है ये ये वही मेथड है, क्योंकि शो मेथड का यहाँ नाम है, उसका रिटर्न टाइप है और यहाँ मेथड का नाम नहीं है, क्योंकि जो मेथड बनाते हैं वो इसी तरह से हम बनाते हैं, राइट। तो ये मेथड बन गया, खत्म हो गई कहानी। अगर इसके अंदर कोई पैरामीटर होता, लेट से इसके अंदर कोई इंट एक्स करके पैरामीटर होता, तो यहाँ पे हम कोई वेरिएबल लेते और वो भी उसका टाइप हमें बताने की जरूरत नहीं है, है ना, कि यहाँ इंट वगैरह वगैरह, नहीं नहीं, कोई टाइप बताने की जरूरत नहीं है। और अगर कोई इसका रिटर्न टाइप होता तो बाद में हम इससे कुछ रिटर्न वगैरह कराते, बट ठीक है। अगर मान लीजिए कि ये मेथड पे कोई पैरामीटर भी जा रहा है तो आप ए रिसीव कर सकते हो, यहाँ पे ले सकते हो, है ना, और उस पर्टिकुलर ए पे जो भी आपको एक्शन करना है, एक्टिविटी करनी है, आगे डिसाइड कर सकते हो। लेकिन मेरे केस में ये मेथड कुछ भी पैरामीटर नहीं ले रहा है, है ना। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि क्या वो मेथड पैरामीटर ले रहा है, क्या वो मेथड वैल्यू रिटर्न कर रही है, तो उसी पर्टिकुलर चीज़ को ही ध्यान में रखते हुए लैम्डा बनाइए। तो देखिए लैम्डा को समझना इस तरह से अगर आप पढ़ोगे ना, और मैं फिर से आपसे बार बार कहूँगा कि स्टार्टिंग की प्लेलिस्ट मेरा स्टार्टिंग से देखिएगा, आपको तभी समझ में आएगा, तभी कनेक्ट कर पाओगे। और ये प्रैक्टिस है, है ना, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना मजा आएगा।
तो लैम्डा बनाना देखिए बहुत आसान हो गया। अब यहाँ से इसको हटा दीजिए और सीधे आपको क्या करना है, यहाँ ये समझ लीजिए कि आप यहाँ डेफिनेशन देने वाले हो, ये शो मेथड को डिफाइन करने जा रहे हो, ये इंप्लीमेंटिंग क्लास आप बना दिए। यहाँ पे ये ये हमारा शो मेथड है और एरो लगा के यहाँ पे उसकी डेफिनेशन। तो डेफिनेशन में आपको क्या देना है, मुझे बहुत ज़्यादा कुछ नहीं देना है, बस system dot out dot println में हेलो हाई जो भी मैसेज है ये हमें प्रिंट कर देना है, राइट। तो ये समझ लीजिए कि कि इस पर्टिकुलर मेथड में आपने देखा कि इस मेथड में ये जो टेस्ट मेथड है ये interface का पैरामीटर ले रहा था और उसके जगह पे आपने ये लैम्डा बना दिया। तो एक्चुअली में बनाया क्या आपने, बनाया आपने ये कि आपने उस पूरी पर्टिकुलर मेथड के लिए जो उसके अंदर मेथड था उसी के लिए लैम्डा बनाया और उसकी यहाँ पे एरो लगा के बॉडी दे दिया, राइट, इस तरह से, ठीक है, खत्म कहानी। एंड चूंकि एक लाइन था, एक स्टेटमेंट है, अगर आपको एक ज़्यादा स्टेटमेंट है तो करली ब्रैकेट लगाइए, अदरवाइज आपकी इच्छा है, है ना। अब ये जो शो मेथड की डेफिनेशन आपने यहाँ पे दे दिया कहीं ना कहीं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और होता है कि जब हम इस पर्टिकुलर मेथड को, मतलब इस पर्टिकुलर मेथड को कॉल करेंगे तो कॉल करने के बाद हम इसको क्या कर सकते हैं, उसी interface में, ठीक है, माई I N T interface में होल्ड करा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने interface में होल्ड कराया, change the type to test to int, okay. तो उस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर मेथड का जो टाइप है वो चेंज करना पड़ेगा यहाँ से, राइट, क्योंकि ये वाइड हमने बना रखा है ना पहले से ही, तो ये थोड़ा सा वो है, तो अभी रहने देते हैं इसको, अभी इसको रहने देते हैं, उस टाइप का नहीं बनाते हैं, दैट्स इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। अब इसको चलाएंगे, नहीं तो मुझे अपने मेथड का टाइप बदलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए चल गया, ओके। आपको यहाँ पे मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पे ये समझाना चाह रहा हूँ, ये मेथड है, इस मेथड में इस interface टाइप का पैरामीटर जा रहा है, लैम्डा टाइप का पैरामीटर जा रहा है, तो आपने मतलब सॉरी interface टाइप का, Functional Interface टाइप का पैरामीटर जा रहा है, तो आप उस पर्टिकुलर मेथड के अंदर ऐसे लैम्डा बना के पास करा सकते हो, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। तो in the same direction, in the same way, अगर आपको ये चीज़ समझ में आ रही है तो बहुत अच्छी बात है। तो अगर इस पर्टिकुलर मेथड में आप आइए और एरे लिस्ट के अंदर जो हमारा ForEach है, राइट, ForEach के अंदर किस टाइप का पैरामीटर जा रहा है, Consumer. तो आपको बस यहीं पे ध्यान देना है कि आखिर ये जो ForEach है ये Consumer ले रहा है, Consumer के अंदर जो मेथड है वो किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, वो जेनरिक है, ये ये जेनरिक है, मतलब ये यहाँ पे कोई स्पेसिफाइड नहीं है कि कैसा पैरामीटर ले रहा है, ये रन टाइम पे मतलब ऑब्जेक्ट समझ लीजिए, कोई भी वैल्यू आप भेज दीजिए, ठीक है, और रिटर्न वो कुछ नहीं करेगा। तो बस आप उसी के लिए यहाँ पे उसका लैम्डा बना सकते हो। नहीं बनाओगे तो क्या करना पड़ेगा बताइए, तो हमें यहाँ पे न्यू Consumer भी लिख सकते हैं, ठीक है, हम न्यू Consumer भी लिख सकते हैं। अगर न्यू Consumer लिखेंगे तो Consumer तो भाई एक interface है, interface का ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा, वही ना उसका एनोनिमस सेक्शन बना रहे हैं, फिर उसके एक्सेप्ट मेथड को ओवरराइड करेंगे, ये लंबा प्रोसेस हो जाएगा, राइट।
तो ये प्रेफरेबल नहीं होता है, लैम्डा यूज कर रहे हो तो ये प्रेफरेबल नहीं होता है। या तो एक और ऑप्शन है, फिर मैं एक सेपरेट क्लास बनाऊं जिसमें Consumer को इंप्लीमेंट कराऊं, है ना, ये भी तो कर सकता हूं। एक सेपरेट क्लास बनाऊंगा और उसमें Consumer को इंप्लीमेंट कराऊंगा, ठीक है। जैसे लेट से माई I T R करके मैंने क्लास बना दिया और माई T, my I T R class में मैं यहाँ पे क्या करा रहा हूँ, इम्प्लीमेंट्स करा देता हूँ, इम्प्लीमेंट्स करा देता हूँ Consumer को, ठीक है। तो Consumer यहाँ पे ये interface है, इसको इम्प्लीमेंट करा दिया। अब इसका जो जेनरिक टाइप है, लेट से मैं ले लेता हूँ ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब interface के अंदर कोई कॉल बैक मेथड होगा जिसको मैंने ओवरराइड मार दिया, that is accept. अब एक्सेप्ट मेथड में यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इस ऑब्जेक्ट को इटरेट करके यहाँ प्रिंट कराना होगा। तो जो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे आएगा अपने आप प्रिंट हो ही जाएगा, मुझे कुछ करने की जरूरत है नहीं। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, ForEach के अंदर ये जो हमने अपनी क्लास बना रखी थी माई I T R, वो पास कर देना होगा, that's it. तो हम क्या कर रहे हैं, हम अपने ही क्लास के, आ, अपनी क्लास के ऊपर जो ForEach method है उसमें अपना इम्प्लीमेंटिंग ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास कर दे रहे हैं, that's it. वो ऑब्जेक्ट इस पर्टिकुलर, आ, वो पर्टिकुलर जिस क्लास का ऑब्जेक्ट के अंदर पास कर रहे हैं उसके अंदर एक्सेप्ट मेथड ऑलरेडी है जो इस पर्टिकुलर डेटा को एक्सेप्ट कर रहा है और यहाँ पर इस डेटा को प्रिंट कर रहा है, है ना। ये देखिए, ये भी क्या है, ये भी तरीका क्या है, लैम्डा वाला तरीका नहीं है, यहाँ पे भी लैम्डा हम यूज नहीं कर रहे हैं। तो फिर क्या करना चाहिए भाई, तो ये जो तरीका है ये ट्रेडिशनल तरीका है, मैं आपको समझा रहा हूँ। अगर हमारे पास Lambda Expression नहीं था तो हमें इस तरह से काम करना पड़ता था, बट अभी हमारा कोई मजबूरी ऐसा तो है नहीं, राइट। तो हम क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पे लैम्डा बना सकते हैं। तो अब जब लैम्डा बनाते हैं तो अब दिमाग में देखिए, आपके जगह पे मैं भी था तो मुझे भी थोड़ा सा कंफ्यूजन होता था कि मैं यहाँ पे कैसे पास करूँ, आखिर कैसे लैम्डा बनाऊँ। तो हमें क्या करना है ना, ये जाके देखना है कि जो मेथड है Consumer, सो जो Consumer interface है, Functional interface है, उसके अंदर जो एक्सेप्ट मेथड था वो कैसा है, वो किस टाइप का पैरामीटर ले रहा है, कैसा रिटर्न कर रहा है। तो ये जेनरिक ले रहा है भाई, यानी कि कोई भी पैरामीटर ले रहा है, यानी कि जेनरिक है, कुछ भी दे सकते हो। तो मतलब ये हो गया कि मैं यहाँ पे देखिए ये लैम्डा बनाया और यहाँ पे एक कोई वेरिएबल ले लिया, लेट से ए ले लिया, बी ले लिया, सी ले लिया, जो भी है मैंने ये ले लिया। तो मतलब ये हो गया कि मैं अब इस पर्टिकुलर मेथड में ये ए टाइप का पैरामीटर भेज रहा हूँ, राइट। और उसके लिए फिर मैंने यहाँ पे जेनरिक टाइप यहाँ पे बना दिया, है ना। अब तो होगा क्या कि ForEach method, अच्छा ForEach method को तो हम कॉल कर रहे हैं, बाकी ForEach method के अंदर से इसकी कॉल करके इसके अंदर ये जो आर्गुमेंट है वो पास करा के ये सब कैसे काम होगा, तो ForEach का ऑलरेडी Default इंप्लीमेंटेशन दी गई है, राइट। तो हमें इसके बारे में वरी होने की जरूरत नहीं है। देखिए ForEach के अंदर ऑलरेडी इंप्लीमेंटेशन चल रहा है, तो हमें क्या करना है, हमें इस पर्टिकुलर ए में आने वाले डेटा को डायरेक्टली एसओपी लगा के प्रिंट कर देना है। डेफिनेशन में बस मुझे इतना ही देना है। तो ForEach के थ्रू देख रहे हो आप, यहाँ से डायरेक्टली ये इस पर्टिकुलर ए के अंदर जो भी एलिमेंट्स आता जाएगा उस ए को मैं यहाँ पे प्रिंट करता चला जा रहा हूँ, राइट। तो ये तरीके से ये क्या कर रहे हो आप, ये आपने लैम्डा बनाया। लैम्डा बनाया किसके अगेंस्ट बनाया, ये जो लैम्डा आपने बनाया ये बनाया उस पर्टिकुलर एक्सेप्ट मेथड के अगेंस्ट बनाया जो ये बनाया गया है, राइट। और इसमें देखिए ये टी पास हो रहा है, तो यही टी के जगह पे आप यहाँ पे ए दे रहे हो, और ए क्योंकि वो अगर वाइड होता तो आप यहाँ पे कुछ भी नहीं देते, यहाँ पे सीधे डेफिनेशन देते, है ना। और इस तरह से आपका ये लैम्डा बनाने से काम हो गया। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या समझाया, यहाँ पे मैंने आपको ये समझाया। अच्छा ये चीज़ देखिए, यहाँ पे अननेसेसरली एक इंपोर्ट लगा हुआ है, तो कंट्रोल शिफ्ट ओ करके उसे हम हटा सकते हैं, ठीक है। तो अब आपने ये देखा कि अगर हमारे पास कोई भी मेथड है और वो मेथड किसी Functional Interface टाइप का पैरामीटर ले रहा है, जैसे ये ForEach मेथड था वो Consumer टाइप का ले रहा था, तो आपको ये उस पर्टिकुलर Functional Interface के अंदर जाके देखना चाहिए कि उसके अंदर जो मेथड है वो किस टाइप का है, क्या वो रिटर्न कर रहा है, क्या वो पैरामीटर ले रहा है, उसी के अकॉर्डिंगली हमें लैम्डा बना के उसे यूज कर लेना है। दैट्स इट। ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है ना। तो इस पर्टिकुलर सेशन में इतना ही। अगले सेशन में मैं आपको ये बताता हूँ कि अगर हमारे पास, जैसे ये हमने अभी क्या यूज़ करा, हमने Consumer के लिए, मतलब Consumer नाम का जो Functional Interface है उसके एक्सेप्ट मेथड को यहाँ पे यूज करना सीखा। आगे चल के हमारे पास और भी बहुत सारे ऐसे मेथड्स मिलेंगे जहाँ पे Consumer के अलावा बने बनाए interface जैसे कंपेरेबल हो गया, कंपैरेटर हो गया, उसको कैसे यहाँ पे हमें यूज़ करना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप वीडियो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much guys.